Hello students, welcome back to PrepON। आज 15 अगस्त है और आज के दिन के बारे में हमको काफ़ी कुछ पता है, लेकिन आज के इस वीडियो में आपको मैं कुछ बातें बताता हूँ जो यूजुअली हम ध्यान नहीं देते हैं, बट छोटी-छोटी बातें हैं, अगर हम जानेंगे तो अच्छा लगेगा। 14 अगस्त और 15 अगस्त के बारे में कुछ छोटी-छोटी बातें आपको इस वीडियो के माध्यम से बताता हूँ। आपको पता ही है कि पहले तो कोशिश ये हो रही थी कैबिनेट मिशन प्लान में कि एक ही देश बनाया जाए और बंटवारा ना हो, लेकिन हर हालात ऐसे बनते जा रहे थे कि जून थर्ड प्लान 1947 एक्सेप्ट हो जाता है, उसके बेस पे दोनों ही देश अलग हो जाते हैं। फाइनली ऐसा हो जाता है। अब ये सब बातें होते होते 14 अगस्त आ जाता है और 14 अगस्त और 15 अगस्त के दिन क्या होता है वो देखते हैं। संविधान सभा बनी चुकी है, आपको पता है 9 दिसंबर 1946 से संविधान सभा ने काम करना शुरू कर दिया है और संविधान बनाने की दिशा में काम करती जा रही है। संविधान सभा का जो सेशन हुआ था वो पांचवा सेशन था ये संविधान सभा का, जिसमें जो रात के 11 बजे होता है ऑन 14 अगस्त 1947। संविधान सभा का पांचवा सेशन 14 अगस्त की रात को 11 बजे शुरू होता है और जो संविधान सभा के अध्यक्ष हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, वो इसकी अध्यक्षता कर रहे हैं। इस सेशन में क्या-क्या होता है, सेशन शुरू होता है और तब पहला एजेंडा था कि जो वंदे मातरम सॉन्ग है उसको गाया जाए। बंकिम चंद्र चटर्जी का लिखा हुआ आनंद मठ किताब में जो किताब सॉन्ग लिखा था वही सॉन्ग सबसे पहले गाया जाता है। And Shrimati Sucheta Kripalani sang the first verse of the song Vande Mataram. तो सबसे पहले वंदे मातरम गाया जाता है 14 अगस्त की रात को। And it was Sucheta Kripalani who sang the song Vande Mataram, earlier composed by Bankim Chandra Chatterjee और Chattopadhyay. Singing of Vande Mataram at midnight session on the midnight of 14th and 15th August. ये पिक्चर्स मैंने पार्लियामेंट लाइब्रेरी से ली हैं और वैसे भी मिल जाती हैं। She is this singing this Vande Mataram song. उसके बाद एक प्लेज लेते हैं, सारे के सारे मेंबर्स एक प्लेज लेते हैं। जवाहरलाल नेहरू ने एक प्लेज मेंशन की है कि हम सभी मेंबर्स एक प्लेज लेते हैं और जैसे ही 12 बजे का इस शपथ को हम लेंगे। इस प्लेज में ये बोला जा रहा है, I a member of the Samvidhan Sabha of India अपने आप को डेडिकेट करता हूँ अपने देश अपने देशवासियों की सर्विस के लिए डेडिकेट करता हूँ, अपने देश को इस विश्व में एक राइटफुल प्लेस दिलाने के लिए काम करूँगा और दुनिया में सभी की शांति की और वेलफेयर के लिए काम करूँगा। तो हमारे जो संविधान सभा के मेंबर्स थे जो हमें रिप्रेजेंट कर रहे थे वो तीन शपथ लेते हैं। एक तो मैं देश और देशवासियों के लिए सर्विस के लिए काम करूँगा, अपने देश को इस दुनिया में उसकी सही जगह दिलाऊंगा, साथ-साथ दुनिया में मानवता के लिए और दुनिया में शांति के लिए काम करूंगा। इस शपथ को एडमिट एडॉप्ट कर लिया जाता है और ये शपथ सभी के सब पढ़ेंगे। ऐसा होता है जब 12 बजने में दो मिनट रह गए थे तो तैयारी हो जाती है और जैसे ही 12 बजते हैं, as the clock stroke 12 midnight, जैसे ही 15 अगस्त छू छुई जाती है, जब टच होती है, वैसे ही the president and the members stood and took the pledge as below. Mister President read it out and sentence by sentence and the members repeating it him after Hindustani and English. संविधान सभा के अध्यक्ष इसे पढ़ते जाते हैं और जितने मेंबर्स वहाँ पर हैं वो सबके सब इस शपथ को पढ़ते जाते हैं। तो सबसे पहले तो 15 अगस्त टच होते ही शपथ पढ़ी जाती है मेंबर्स के द्वारा। उसके बाद ये संविधान सभा अनाउंस करती है, तुरंत उसके बाद अनाउंसमेंट होता है कि Samvidhan Sabha of India has assumed the power of governance of India. अब संविधान सभा ने भारत को चलाने की जिम्मेदारी वैधानिक तौर पर ले ली है। Samvidhan Sabha has endorsed the recommendation of Mountbatten to be the first Governor General of India from 15 August 1947। इसी मीटिंग में जो शाम को हुई थी, यहीं पे फैसला हुआ था कि हमारे जो पहले गवर्नर जनरल हैं वो माउंटबेटन हुआ करेंगे, ऐसा भी अनाउंस करते हैं और ये बात माउंटबेटन को बता दी जाएगी। उसके बाद जो एक मेंबर थी मिसेस हंसा मेहता, वो ये अनाउंस करती हैं, Mister President, in the absence of Shrimati Sarojini Naidu, it is my proud privilege on behalf of women of India to present this flag to the nation through you. मतलब भारत की महिलाओं के बिहाफ पर ये ये सेरेमनी समझ लीजिए, एक, एक ऐसा वो बना था कि जब भारत की महिलाएं के बिहाफ पर ये फ्लैग पेश किया जा रहा है इस देश को, तो हंसा मेहता ने फ्लैग पेश किया है संविधान सभा में, वो जो मीटिंग हो रही है उसमें। और उसके बाद next item in the singing of first few lines of सारे जहां से अच्छा एंड जन गण मन अधिनायक जय है। Again it was Sucheta Kripalani who sang the first few lines of सारे जहां से अच्छा एंड जन गण मन अधिनायक जय हो। मोहम्मद इकबाल ने लिखा है सारे जहां से अच्छा और जन गण मन तो हमारा नेशनल एंथम हुआ ही करता है, इसकी कुछ लाइनें गाई गई हैं इस सेशन में। इसके बाद तुरंत ये हाउस एडजर्न हो जाता है ये कहते हुए the assembly then adjourned till ten of the clock on Friday, मतलब 15 अगस्त 1947 को फ्राइडे हुआ करता था, 10 बजे सुबह 15 अगस्त को असेंबली फिर मिलेगी। ये कहते हुए कि 14 अगस्त की रात का सेशन ख़त्म हो जाता है। इसी, इसी मीटिंग में, इसी सेशन में our tryst with tryst with destiny की जो फेमस जो लाइनें पढ़ी थी जवाहरलाल नेहरू ने, वो इसी सेशन में बोली गई थी। 15 अगस्त की सुबह 10 बजे फिर ये असेंबली संविधान सभा मिलती है। The Samvidhan Sabha of India met in the Constitution Hall, New Delhi at 10 of the clock. Mr. President Rajendra Prasad entered the hall along with Excellencies Mountbatten and Governor General of India and Lady Mountbatten. ये फिर 15 अगस्त का सेशन शुरू होता है। इसके बाद फिर नेहरू का प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ ग्रहण समारोह होता है। माउंटबेटन को भी वायसराय की शपथ दिलाई जाती है। उसके बाद ये जाते हैं सोचा था कि तीन हज़ार लोग इकट्ठा होंगे बाहर, लेकिन तीन लाख से ज़्यादा लोग इकट्ठे हो गए हैं। कहा गया है कि इन सभी को संविधान सभा से बाहर निकल, पार्लियामेंट हाउस से बाहर निकलने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई थी। फाइनली ये पहुंचते हैं इंडिया गेट में, जो प्रिंसेस स्क्वायर है वहाँ पहुँचते हैं। वहाँ पर पहली बार तिरंगा फहराया जाता है। तो जो पहली बार तिरंगा 15 अगस्त को फहराया गया था वो इंडिया गेट का जो पार्क है प्रिंसेस स्क्वायर, वहाँ फहराया गया था, जहाँ पर नेशनल वॉर म्यूजियम बना है, वहाँ फहराया जाता है। 15 अगस्त को जो झंडा था ये इंडिया गेट पे नहीं फहराया गया था, ये it was in unfurled in the Princess Square in near the India Gate, वहाँ पर फहराया जाता है। और उसके बाद फिर 16 अगस्त को ऐसा होता है कि 16 अगस्त को वो सेशन, वो इंसिडेंट, वो जो समझ लीजिए वो जलसा होता है जब इंडिया गेट पर पहली बार तिरंगा फहराया गया था। This particular event took place on sixteen August 1947, not on fourteen August 1947। उसके बाद लगातार 17 बार Jawaharlal Nehru could hoist national flag on independence on Red Fort on the occasion of Independence Day. तो हम लोग यही मानते रहे कि 15 अगस्त को झंडा फहराया गया था India Gate, India Red Fort Delhi में, but it was on sixteen August actually. 15 अगस्त वाला झंडा तो इंडिया गेट में ही फहराया गया था। तो ये कुछ छोटे-छोटे तथ्य हैं जो इंडिपेंडेंस के बारे में हम जान लेते हैं। न्यूज़पेपर वगैरह में आ जाता है, कुछ ना कुछ स्पेशल आर्टिकल आ जाता है, वहाँ से बातें मिल जाती हैं तो आपके साथ शेयर कर देते हैं। चलिए, थैंक्स अ लॉट, आपको इस इंडिपेंडेंस डे की बहुत बहुत बधाइयाँ। और जो प्लेज ली थी हमारे मेंबर्स ऑफ संविधान सभा ने, उसी प्लेज को आगे बढ़ाते हुए देशवासी भी उस प्लेज को आगे बढ़ाएं और काम करें। Thanks a lot, thank you for watching this video.